है सबी किसान वाईँ को नमस्कार 202 हम पहुंचे हैं गाम-खेडी में किसान हमारे साथãy अनिल्कुमार पूनिया जी औम्परकास जी इन लोगों ने आज हमारे जो शक्तिबर्दक प्दायक्ट हैं वो जूज करते हैं जर सकतिबर्दक के प्दायक्ट लगाते हैं इन्होंने हमारी केर 64 और केर 111 का पास लगा रखी है जिसका खेत भी आप देख रहे हो ये खेत अभी इनका पूरा खेला हुआ है आखरी चुगाई ये करने वाले हैं इसके बारे में हम इन से जानकरी करेंगे कि इनको कितनी पैदावार इनकी मिली तो मैं निलकुमार जी से सबसे पहले तो सभी किसानबायो राम राम मैंने कपास लगाई है जी 64 और 111 को दोनों अच्छी वराइटी है 64 निकड़ी है 14 कुंटल परेकड और 111 निकड़ी है 16 कुंटल परेकड इसके अंदर और 64 और 111 में थोड़ा सा फ्रक है 64 निच्चे यह 111 है यह निच्चे नहीं गिरती चौंट थोड़ी गिरती है इसकी बड़वार जादा 111 की और फुटाओं भी बहुत जादा इसके अंदर इसकी जो यह टेनिया यह जादा निकड़ती है 111 की 64 की बतल जी अच्छा एक बताओ अनिल जी अभी आपने बताया कि जो के आरे 111 है 16 कमंटल आपने चुगाई कर ली है और इसका बाव आपको क्या मिल रहा है इसका बहुत 6,000 रुपे कुंटल है सर शे जार रुपे कुंटल लग बगए 90 और 95,000 की आपको परती एकड़ा जो पैदाबार आ रही है त और एक अनिल कुमार जी ने हमारी जो गेहूं की ब्रैटी है जो बहुत अच्छी बिक रही है अभी इस समया ब्याडी-ब्यासी और 41-42 इन्होंने ये पिछले साल लगाई थी इसके बारे में भी बताएंगे इनकी कितनी पैदावार आई थी इक थालिस-ब्याडी-ब्यासी पिछली साल लगाई थी सर मैंने उसके वो निकड़ी है सर असी मन पर एकड़ तो वो भी ट्राई पे थी पिछली साल तो एक एकड़ के अंदर थी अब की बार तीन से चार एकड़ में लगाएंगे सर इनल्कुमार जी ने बताया कि असी मनपरती एकड़के साथ उनके खेत में जो गेहु निकली है लेकिन किसी को गेहु का बताती है ना सी मन का भी असी मन की पैदावार हुई है तो जूट समयता है जोट आ। तो मैं अनिल कुमार जी से कहूँगा कि वो अपना अपना नंबर और बता दें कोई भी अनिल कुमार जी से उस नंबर पर अपनी बात कर सकता है दन्यबाद अनिल जी